दोस्तों, अक्सर आप लोग shopping mall में गए होंगे, वहां पर आपने देखा होगा कि shopping mall में हमें सारी चीज़ें खरीदने के ऑप्शन मिलते हैं और इसीलिए हम लोग शॉपिंग भी करते हैं। और वहां पे बहुत सारे रेस्टोरेंट भी होते हैं जहां पर लाखों लोग काम करते हैं, यानी कि हर shopping mall में हज़ारों लोग काम करते हैं, जिसमें से लड़के भी होते हैं, लड़कियाँ भी होती है। तो इन लोगों को shopping mall में naukari कैसे मिल जाती है, इसी के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे comment करें। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि shopping mall me job kaise paye. लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे comment करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोग कौन सी सिटी में रहते हो। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप हमारा shopping mall me job kaise paye इसका आर्टिकल पढ़ना चाहते हो तो आप गूगल पे जाके सर्च करके पढ़ सकते हो। आपको सर्च करना है shopping mall job azazkaladiya.com। तो आपके सामने सबसे पहले हमारा लिंक आ जाएगा, उस पर ऊपर क्लिक करके आप हमारा वो आर्टिकल पढ़ सकते हो। तो दोस्तों, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि shopping mall में कौन-कौन सी जॉब अपॉर्चुनिटी होती है। तो सबसे पहली जॉब जो shopping mall में होती है वो होती है सेल्स बॉय की या सेल्स गर्ल्स की। आपने अक्सर shopping mall की बहुत सारी स्टोर में देखा होगा कि वहाँ पर आपको सेल करने के लिए बॉय या गर्ल दिख मिल जाएंगे, जो कि आपको सेल्स करवाते हैं, यानी कि आप उनसे सामान लेते हो। वहाँ पर उन्हें जो भी इस तरह की दी होती है कि उन्हें कस्टमर को माल बेचना होता है और इसीलिए उन्हें सेल्स बॉय या सेल्स गर्ल कहा जाता है। दूसरी shopping mall में जो जॉब होती है उसका नाम होता है पार्किंग मैनेजर। अगर आप किसी भी shopping mall में जाए तो वहाँ पर आपको पार्किंग जरूर मिलेगा, तो पार्किंग की देखरेख करने के लिए पार्किंग मैनेजर रखा जाता है। उसके बाद तीसरी जॉब होती है बॉडीगार्ड, यानी कि इसे आप बाउंसर भी कह सकते हो। उसके बाद चौथा शेफ। अगर आप किसी shopping mall में गए और वहाँ पे किसी रेस्टोरेंट में गए हो तो वहाँ पे खाना बनाने के लिए बावर्ची यानी कि शेफ की ज़रूरत पड़ती है, तो ये भी एक तरह की naukari है जो कि shopping mall में होती है। उसके बाद है पार्किंग गार्ड, सिक्योरिटी गार्ड, जो कि सिक्योरिटी से जुड़े हुए सारे काम संभालता है, तो इसकी जॉब अपॉर्चुनिटी भी वहाँ पर है। साथ ही सिक्योरिटी मैनेजर का भी ऐसा ही काम होता है। उसके बाद shopping mall जबकि इतना बड़ा है तो उसको सफाई करने के लिए, उसके मेंटेनेंस के लिए सफाई कर्मचारी भी होते ही है। उसके बाद वेटर की जॉब। अगर आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हो तो आपने कोई खाना ऑर्डर किया तो आपके वेटर के द्वारा ही वो खाना मिलेगा। तो इसी तरह बड़े-बड़े shopping mall में आपको बड़े रेस्टोरेंट में वेटर भी दिख जाते हैं। तो इस तरह में shopping mall में ये सारी जॉब अपॉर्चुनिटी अवेलेबल होती है। अब इनमें से कौन सी जॉब करने के लिए आप रेडी हो, सबसे पहले आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है और फिर हम जानेंगे कि shopping mall में job कैसे मिलती है। तो अब ये जान लेते हैं कि अगर आपको अपने सिटी में shopping mall में job ढूंढनी है तो आप कैसे ढूंढोगे। तो दोस्तों, shopping mall में naukari पाने के लिए आपको सबसे पहले अपने शहर के सारे shopping mall के बारे में पता लगा लेना होगा और उसके बाद आपको हर एक shopping mall में जाना है और वहां जाकर आपको वहां फुल टाइम और पार्ट टाइम जॉब के लिए बात करनी होती है, क्योंकि shopping mall में आपको फुल टाइम जॉब भी मिल जाएगी और पार्ट टाइम जॉब भी मिल जाएगी। तो वहाँ पर जाइए, वहाँ दुकानों से स्टोर पे दुकानों के मालिक से या मैनेजर से जॉब के लिए आप बात कर सकते हो। जब भी आप नौकरी की बात करने जाए तो वहाँ पर अपना मोबाइल नंबर ज़रूर दे, क्योंकि अगर कोई वैकेंसी अभी उनके पास खाली नहीं है और अगर किसी व्यक्ति की ज़रूरत पड़ती है तो अगर आपका मोबाइल नंबर उनके पास होगा तो वो आपको कॉन्टैक्ट कर पाएंगे। इस तरह से आपको shopping mall में जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आज के वीडियो में हमने जाना कि shopping mall में job kaise paye. तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।